चुनाव से पहले अखबारों में सरकारी विज्ञापनों में अब तमाम नेताओं के चेहरे नहीं दिखेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और देश के मुख्य न्यायाधीश के अलावा किसी भी व्यक्ति की फोटो सरकारी विज्ञापन में नहीं लग सकती। कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि अहम यह है कि सरकार की नीतियों के बारे में लोगों को जानकारी मिले, न कि सरकारी विज्ञापनों का इस्तेमाल राजनीतिक फायदा हासिल करने के लिए हो।
सरकारी एडवर्टाइजमेंट्स जो सरकारी पैसे से इशू किए जाते हैं उसमें कोई पॉलिटिकल पर्सनैलिटी को प्रोजेक्ट नहीं किया जा सकता। ये पर्सनैलिटी कल्ट को बढ़ावा देता है। उन्होंने बोला है कि सिर्फ प्रधानमंत्री, प्रेसिडेंट और चीफ जस्टिस, तीन आदमियों की बस फोटो लगाई जा सकती है और वो भी अगर वो प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट या चीफ जस्टिस खुद उसको ऑथराइज करें।
सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर गठित प्रोफेसर माधव मेनन की अध्यक्षता वाली समिति की ज्यादातर सिफारिशों को स्वीकार करते हुए अदालत ने यह फैसला दिया। कोर्ट ने कहा कि सरकारी विज्ञापन में किसी मुख्यमंत्री, मंत्री या किसी अन्य नेता की फोटो नहीं लगाई जा सकती। जरूरी हो तो सिर्फ राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या देश के मुख्य न्यायाधीश की फोटो उनकी अनुमति के बाद लगाई जा सकती है। राष्ट्रपिता या दूसरे महापुरुषों की स्मृति में जारी विज्ञापनों में उनकी फोटो लगाई जा सकती है। सत्ताधारी पार्टी का प्रतीक, लोगो या झंडे का इस्तेमाल सरकारी विज्ञापन में न हो। सरकारी विज्ञापन के जरिए किसी मीडिया हाउस से सत्तारूढ़ दल अपने पक्ष में एक तरफा रिपोर्टिंग नहीं कराएगा। सरकार का कहना है कि सभी मंत्रालय इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों का पालन करेंगे।
सुप्रीम कोर्ट के फैसले को संदर्भित करते हुए गवर्नमेंट की तरफ से जो भी निर्देश प्राप्त होंगे उसके आधार पर ही विभिन्न मंत्रालयों में किसके चित्र छपेंगे, क्या लिखा जाएगा, ये सारी चीजें होंगी।
कोर्ट ने सरकार को यह भी निर्देश दिया है कि वो तीन निष्पक्ष सदस्यों की एक कमेटी बनाए जो ये देखे कि इन गाइडलाइंस का पालन हो रहा है या नहीं। कोर्ट ने साफ किया है कि चुनाव से पहले सामाजिक सरोकार से जुड़े सरकारी विज्ञापन दिए जा सकते हैं। हालांकि कमेटी ने इसकी सिफारिश नहीं की थी। Vikas Sarthi, DD News, Delhi.